Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में सिक्स्थ क्लास की गणित सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 10 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 10। अपनी संख्याओं की जानकारी, भाग की अवधारणा। देखिए, भाग जो है वह बार बार घटाने का क्रम है। यदि हम किसी नंबर को बार बार घटाते जाते हैं तो हमें भाग प्राप्त होता है। एग्जाम्पल के लिए देखिए, सोनू के पास 16 गेंद हैं, उसे इन गेंदों को 8 दोस्तों के बीच समान रूप में बांटना है। प्रत्येक बच्चे को कितनी गेंद मिल सकती है? टोटल गेंद दी गई है यहाँ पर हमें 16, टोटल दोस्त दिए गए हैं यहाँ पर हमें 8। तो हमें 16 गेंदों को 8 दोस्तों के बीच में बांटना है। तो हम क्या करेंगे, 16 में से 8 को सब्ट्रैक्ट करेंगे। 16 में से 8 को घटाइए 8, उसके बाद दोबारा 8 में से 8 को घटाइए 0। यह क्रम जब तक चलता रहता है जब तक 0 नहीं आता। 0 आने के बाद क्रम खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपने कितनी बार घटाया है इन्हें, 2 बार। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि प्रत्येक मित्र को 2 गेंद मिलती है। तो इससे पता चलता है कि भाग की अवधारणा बार बार घटाने के क्रम पर आधारित है। आगे देखिए, भाग क्या है। कुछ भाग के कंसेप्ट हैं, वह देखिए क्या है। भाग क्या है। भाग बार बार घटाने को कहते हैं। भाग भाग है। भाग करना, समान वितरण, किसी भी चीज को समान भागों में बांटना भाग कहलाता है। समान समूह बनाना, एक जैसे समूह बनाना मतलब हर समूह में समान मात्रा रखना भाग कहलाता है। आइए भाग के बारे में कुछ रोचक तथ्य पढ़ें। पहले देखिए भाग का निशान क्या है। यह भाग का निशान है। भाग के बारे में कुछ रोचक तथ्य। पहला, किसी भी संख्या को शून्य से भाग करना संभव नहीं है। यदि हम किसी भी संख्या को शून्य से भाग करते हैं तो वह संभव नहीं है। दूसरा, भाग गुणन का एक व्युत्क्रम है। व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा। भाग गुना का उल्टा होता है। तीसरा, किसी भी संख्या को उसी संख्या से भाग करने पर भागफल हमेशा एक होता है। जैसे यदि हम पाँच को पाँच से भाग करें तो हमें भागफल कितना प्राप्त होगा, एक। चौथा तथ्य देखिए, किसी भी संख्या को एक से भाग करने पर भागफल हमें वही संख्या प्राप्त होती है। जैसे यदि हम दो को एक से भाग करें तो भागफल हमें वही संख्या प्राप्त होगी जिसको हमने भाग किया है। जैसे दो को एक से भाग करेंगे तो कितना मिलेगा, दो प्राप्त होगा। चलिए आगे कुछ क्वेश्चन करते हैं। पहला प्रश्न, 1401 को 45 से भाग दीजिए। इसे हम लंबी भाग विधि के द्वारा हल करेंगे। 1401 को 45 से भाग कीजिए।
यहाँ पर ये गलत है, 1401 की जगह आप इसे 63048 लिखिए। 63048 को 45 से भाग दीजिए। चलिए भाग करते हैं। 45 में कितने नंबर हैं? दो। तो हम पहले दो नंबर को उठाएंगे। दो नंबर क्या है हमारे? तिरसठ। तो यह एक पर जाएगा। पैंतालीस एकम पैंतालीस, तिरसठ में से पैंतालीस को घटाइए अठारह, ऊपर से जीरो उतारिए, फिर ये चार पर जाएगा, पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी, फिर यहाँ पर जीरो शेषफल बचेगा, फिर ऊपर से चार को उतारिए। अब देखिए यह नहीं जाएगा क्योंकि चार बहुत छोटा है पैंतालीस से, तो ऊपर से अड़तालीस, आठ उतारिए, अड़तालीस बन गया। क्योंकि आपने दो नंबर साथ में उतारे हैं तो ऊपर एक जीरो लगेगी। अब पैंतालीस से कम पैंतालीस एक पर जाएगा, तो यहाँ पर आपके पास शेषफल बचेगा तीन और भागफल आएगा चौदह सौ एक। आप यहाँ पर इस क्वेश्चन को ठीक कर लीजिए। यहाँ पर चौदह सौ एक की जगह छः तीन जीरो चार आठ लिखिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, राहुल के पास बारह फूल हैं, उसे तीन फूलों का एक गुच्छा बनाना है। इन बारह फूलों से ऐसे कितने गुच्छे बना पाएगा? टोटल फूल कितने हैं यहाँ पर? कुल फूल हैं हमारे पास बारह। हर एक गुच्छे में उसे कितने फूल रखने हैं? तीन। तो देखिए क्वेश्चन को वैसे भी कर सकते हैं हम। बारह फूल हैं, तीन तीन फूलों का गुच्छा बनाना है, तो बारह तीये मतलब तीन चौके बारह, चार से भाग हो रहा है यह। अगर हम बारह को तीन से भाग करेंगे तो हमें चार मिलेगा। तो कितने गुच्छे बनेंगे यहाँ पर? चार गुच्छे बन जाएंगे। ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, क्योंकि बारह को यदि हम तीन से भाग करते हैं तो हमें कितना मिलता है? चार। आगे देखिए कुछ दिमागी कसरत के क्वेश्चन दिए गए हैं, इन्हें आप अपने आप से सॉल्व कीजिए, आपकी दिमाग की कसरत हो जाएगी। चलिए क्योंकि मैंने इन्हें सॉल्व किया हुआ है तो मैं इन्हें समझा देती हूँ। पहला प्रश्न है, 25 को 5 से भाग कीजिए। जैसा कि सबको पता है पाँच पंजे पच्चीस होता है, तो कितना आंसर आएगा यहाँ पर? पाँच। अगला है चौंसठ को चौंसठ से भाग कीजिए। अभी मैंने आपको एक तथ्य बताया था, यदि हम उसी नंबर को उसी नंबर से भाग करते हैं तो हमें एक प्राप्त होता है। तीसरा, 105 को एक से भाग कीजिए। यदि हम किसी भी नंबर को एक से भाग करते हैं तो हमें वही नंबर प्राप्त होता है, तो यहाँ पर कितना आएगा? 105। अगला चौथा प्रश्न, 19,440 को 60 से भाग कीजिए। यह क्वेश्चन आप खुद से करके देखिए। यदि आप 19,440 को 60 से भाग करेंगे तो आपको कितना प्राप्त होगा? 324। इसे आप लंबी भाग विधि द्वारा अच्छे से करके देखिए अपनी कॉपी में। प्रश्न नंबर दो, पाँच हज़ार नौ सौ दस को चार से भाग कीजिए। चलिए इसे लंबी भाग विधि के द्वारा सॉल्व करते हैं। पाँच हज़ार नौ सौ दस, यहाँ पर चार, एक अंक है तो एक अंक पर काम कीजिए। चार एकम चार, एक शेषफल बचा, ऊपर से नौ, चार चौक सोलह, तीन शेषफल बचा, ऊपर से एक, चार सते अट्ठाईस, तीन शेषफल बचा, ऊपर से ज़ीरो, चार सते अट्ठाईस, फिर दो शेषफल बचा। तो यहाँ पर शेषफल है दो और भागफल है हमारा एक हज़ार चार सौ सतहत्तर। क्वेश्चन नंबर तीन, एक माली ने अपने बगीचे में पौधे लगाने के लिए 930 आम के पौधे खरीदे। उन्होंने सात पंक्तियों में बराबर पौधे लगाए। प्रत्येक पंक्ति में पौधों की अधिकतम संख्या पता कीजिए और कितने पौधे बचते हैं वह भी पता कीजिए। देखिए कुल आम के पौधे कितने खरीदे हैं उसने? 930। उसने कितनी पंक्तियां बनानी है? सात। अब हमें बताना है कि एक पंक्ति में कितने पौधे लगेगा, तो वह हम भाग विधि के द्वारा पता करेंगे। 930 को सात से भाग कीजिए, क्योंकि यह एक अंक की संख्या है तो एक अंक को देखिए पहले, सात एकम सात, दो शेषफल बचेगा, ऊपर से तीन आएगा, सात तीय इक्कीस, दो शेषफल बचेगा, ऊपर से जीरो, सात दूनी चौदह, छः शेषफल आएगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं भागफल है हमारा 132 और शेषफल है हमारा छः। भागफल 132 का मतलब है प्रत्येक पंक्ति में पौधों की अधिकतम संख्या 132 है और शेषफल का मतलब कि कितने पौधे बच गए हैं। तो हमारे पास यहाँ पर छः पौधे बच गए हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारी वर्कशीट का पूरा Solution. उम्मीद है आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.